नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अरविंद और स्वागत है आप सभी दोस्तों का अपने यूट्यूब चैनल rvind SangaM पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप WhatsApp Payment कैसे यूज करेंगे। अगर आप WhatsApp Payment बनाना नहीं जानते और उसे यूज करना नहीं जानते हैं तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं और आप देख करके सीख जाएंगे कि किस प्रकार WhatsApp Payment बनाया जाता है। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें। भविष्य में हमारे इस चैनल पर आपको हेल्पफुल जानकारी और नए नए कंटेंट आपको मिलते रहते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों बैंक अकाउंट को आपको WhatsApp Payment में ऐड करने के लिए आपको करना क्या होगा, सिंपली सबसे पहले आपको अपने WhatsApp Payment में लॉगिन हो जाने हैं। लॉगिन हो जाने के बाद आपको ऊपर ही थ्री डॉट लाइन का ऑप्शन नजर आता है, आपको इस पर सिंपली क्लिक करना है। उसके बाद पेमेंट्स के ऑप्शन पर सिंपली टैप करना है। इसके बाद आपको न्यू payment का ऑप्शन आता है, इस पर आपको क्लिक कर देना। उसके बाद पेमेंट्स का ऑप्शन आता है, यहाँ पर आपको कंटिन्यू करना है और कंटिन्यू करने के बाद आपको सिलेक्ट your bank, आपको अपनी बैंक सिलेक्ट करनी है जो इसी नंबर से बना हो। जैसा कि आप जिस नंबर से whatsapp चला रहे हैं उसी नंबर से आपका जो बैंक खाता है वो जुड़ा होना चाहिए और जो खाता जुड़ा हो, जिस बैंक का जुड़ा हो, आपको उस पर क्लिक करना है। जैसा कि मेरा बैंक ऑफ बड़ौदा जुड़ा है तो मैं बैंक, बैंक ऑफ बड़ौदा को सिलेक्ट कर देता हूँ। उसके बाद वेरीफाई your number के ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरा नंबर जो है बैंक की तरफ से वेरीफाई किया जा रहा है और जैसे ही वेरीफाई हो जाता है तो हमारे पास मैसेज इसका आ जाता है कि हाँ, आप देख सकते हैं ऐड एन अकाउंट का ऑप्शन आ चुका है। इस पर हमें ऐड के ऑप्शन सिंपली क्लिक करना है। अब हमारा जो खाता है हमारे WhatsApp Payment से लिंक कर दिया जाएगा और हमारे सामने इसका जो मैसेज है अभी आ जाता है। तो हमें यहाँ पे कंटिन्यू कर देना है। कंटिन्यू कर देने के बाद आप देख सकते हैं कि हमारे सामने payment करने का ऑप्शन आ, आ चुका है। इसका मतलब ये हुआ दोस्तों कि हमारा जो बैंक खाता हमारे WhatsApp Payment से जुड़ चुका है। जैसा कि हम आपको बैक करके दिखा देते हैं। बैक आ जाते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरा नाम, मेरे फादर का नाम लिखा हुआ है। यहाँ पे देख सकते हैं मेरे सामने मैसेज भी आ चुका है बैंक की तरफ से कि जो आपका बैंक खाता है वो WhatsApp Payment से लिंक कर दिया गया है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरा बैंक ऑफ बड़ौदा जो खाता है वो WhatsApp Payment से लिंक हो चुका है। अब मुझे किसी को अगर payment करना है तो हम यहाँ न्यू payment के ऑप्शन पे जाएंगे और उसके बाद हमें send to A U P I I D को सिलेक्ट करना होगा। यहाँ पे हमें अपनी U P I I D डालनी और वेरीफाई करना है। देख सकते हैं मैं अपनी U P I I D को यहाँ पर फिलअप कर लिया। उसके बाद हमें यहाँ पे सिंपली वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे मैं वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारा नाम यहाँ पर शो होने लगेगा। अब हमें अगर payment करना है जैसे कि पाँच रुपये का, तो मैं यहाँ पे पाँच रुपये सिलेक्ट करता हूँ। उसके बाद नेक्स्ट के ऑप्शन पे सिंपली क्लिक करना है और उसके बाद हमें सेंड payment के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सेंड payment के ऑप्शन पे क्लिक कर देने के बाद हमारा जो payment है सफलतापूर्वक हो जाएगा। पिन नंबर वगैरह जैसा आप जो आप सेट किए रहेंगे पिन नंबर डालेंगे, आपका जो payment है वो कट हो जाएगा और जहां पर आप सेंड किए रहेंगे वहां वो पहुंच जाएगा। तो आप इस प्रकार आराम से इजीली आप किसी को payment कर सकते हैं।
तो दोस्तों ये रही कुछ जानकारियाँ जो हमने आपके साथ साझा की। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए मिलते हैं दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, बाय।